डियर स्टूडेंट्स, तिरसठवीं BPSC PT का पहले सेट का आखिरी सेट, छठा सेट आज आपके बीच आ चुका है। इस सेट की विशेषता है इसमें मैथमेटिक्स का प्रश्नों का सम्मिलित होना। BPSC का पैटर्न है कि BPSC के 150 प्रश्नों में 10 प्रश्न मैथमेटिक्स और रीजनिंग से होते हैं। मैंने भी ये प्रयास किया है कि यहाँ पर रीजनिंग और मैथमेटिक्स का वो समानुपात बना रहे। यही कारण है कि 5 से 6 प्रश्न मैथमेटिक्स से हैं जो प्रायः ज्योमेट्री और अलजेब्रा से लिए जाते हैं। रीजनिंग के भी 3 से 4 प्रश्न उठाए गए हैं, आप इन्हें बनाएं, लेकिन जो छात्र छात्राएं मैथमेटिक्स में कमज़ोर हैं वो सकम न करें, आत्मसमर्पण न करें, एक ख़ास पैटर्न पर इन प्रश्नों को हल करें। इससे कम से कम 3 से 4 प्रश्न सही आपके निश्चित रूप से हो जाएंगे और यही आपको exam में भी अप्लाई करना है। तो चलिए इस प्रैक्टिस सेट के पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं, इस सूचना के साथ कि इसमें 2 प्रश्न पांचवें ऑप्शन के साथ यानी नन ऑफ these वाले हैं। तो इसका आपको ध्यान रखना है कि 2 क्वेश्चंस इसमें ई ऑप्शन वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इस अंतिम सेट की, जिसके बाद टोटल आपको काउंट करना है कि आपने कितने प्रश्नों को सही सही हल किया। आज का 126वां प्रश्न, जो पहला प्रश्न है, किसे भारतीय पुरातत्व का जनक यानी फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी कहा जाता है? John Marshall, Alexander Cunningham, Mortimer Wheeler, Harold Hargreaves या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है बी, अलेक्जेंडर कनिंघम। 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम के नेतृत्व में एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी और बाद में भी इन्होंने भारत में खुदाई या इतिहास को जानने से संबंधित कई सारे महत्वपूर्ण कार्य किए। इसीलिए अलेक्जेंडर कनिंघम को फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी कहते हैं। 127वां प्रश्न, भारत में सांख्य दर्शन के प्रणेता यानी फाउंडर यानी अगुआ कौन थे? किन्होंने इस, किसने इस दर्शन को आगे बढ़ाया? पतंजलि, गौतम, कनाद, कपिल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है डी, कपिल। पतंजलि ने योग दर्शन, कनाद ने वैशेषिक, गौतम ने न्याय दर्शन की स्थापना की थी और इस फिलॉसफी को आगे बढ़ाया था। 128वां, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है यानी मिसमैच्ड है? जीवक, बिंबिसार, धन्वंतरी, चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य। सी कालिदास, हर्षवर्धन, डी मेगास्थनीज, चंद्रगुप्त मौर्य, फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सी कालिदास, हर्षवर्धन के साथ नहीं बल्कि चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक थे। आज का 129वां प्रश्न, किसने मामल्लपुरम यानी महाबलीपुरम नामक एक नए नगर की स्थापना की थी? Rajaraja first, Rajendra first, Narasimhavarman first, Mahendravarman first या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो इसका आंसर है सी, नरसिंह वर्मन फर्स्ट। पल्लव शासक नरसिंह वर्मन, जिसकी राजधानी कांचीपुरम थी, उसने मामल्लपुरम नगर नामक नए नगर की स्थापना की थी। वेन सांग ने भी कांची की यात्रा की थी और नरसिंह वर्मन प्रथम की भूरी भूरी प्रशंसा की। इसने वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी। आज का 130वां प्रश्न, अल्बेरूनी किस देश का निवासी था? इराक, ईरान, यमन, तुर्की या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ईरान। हालांकि ये आप जान लें कि ये ख़ास bpsc के पैटर्न का प्रश्न हो गया। यहाँ पर आपको जानना चाहिए कि अल्बेरूनी का जन्म ख्वारिज्म उज़्बेकिस्तान में हुआ था, जो तब कोई देश नहीं था, वो मध्य एशिया का भाग था और ये निवासी था दरअसल ईरान का था, हालांकि जन्म इसका उज़्बेकिस्तान में हुआ था। ये पूछा जा रहा है कहाँ का निवासी था, तो ये ईरानी मूल का फारसी लेखक था। हालांकि अल्बर-, अल्बेरूनी की चर्चित पुस्तक किताबुल हिंद अरबी भाषा में लिखी गई थी। यहाँ पर इसका मॉडल, मॉडल आंसर है ईरान, आप इसे ईरान ही माने। आज का 131वां प्रश्न, पंचतंत्र का फारसी अनुवाद अबुल फजल ने किस भाषा में किया था? पंचतंत्र का फारसी अनुवाद अनवर सादात, अनवार सहेली, रज़मनामा, मजमुल बहरैन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ए, अनवर सादात। पंचतंत्र का फारसी अनुवाद अनवर सादात है। हालांकि पंचतंत्र का अरबी भाषा में भी अनुवाद हुआ, तब इसका नाम था कलीलाह व दिमना। आज का 132वां प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये भी bpsc का एकदम पैटर्न है। इसमें एक स्टेटमेंट है जिसको आपको समझकर आंसर करना है। उच्च कोटि के भारतीय मलमल और सूती कपड़ों के इंग्लैंड में आयात पर किसने चिंता प्रकट करते हुए चिंता भरे स्वर में लिखा? ये राइटर कौन था? भारतीय वस्त्र हमारे घरों और कमरों में प्रवेश कर चुके हैं, यहाँ तक कि पर्दे, गद्दे और बिस्तरों में भी भारतीय वस्तु ही दिखाई देते हैं। किसने, किस राइटर ने इंडियन जो कॉटन था और मलमल था उसके इंग्लैंड में इंपोर्ट पर ये चिंता भरे स्वर दिखाई देते हैं? Valentine Chirol, Daniel Defoe, George Orwell, Edmund Burke या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है बी, डैनियल डिफो। आज का 133वां प्रश्न, पश्चिमी घाट में, वेस्टर्न घाट यानी महाराष्ट्र में और उसके आसपास रामोसी विद्रोह, जो प्रायः आमतौर पर रफली एक सौ अठारह सौ बाईस से अठारह सौ उनतीस के बीच, हालांकि रामोसी विद्रोह कई चरणों में हुआ, ये जो 1822 से 29 के बीच पश्चिमी घाट में हुआ, इसका नेता कौन था? अंग्रेजों के विरुद्ध या फिर जमींदारों के विरुद्ध? गोमधर कुंवर, तीरथ सिंह, चितर सिंह, संग्राम सिंह। तो इसका आंसर है चितर सिंह।
आज का एक सौ चौंतीसवां प्रश्न, राष्ट्रीय मतदाता दिवस यानी नेशनल वोटर्स डे कब मनाया जाता है? 25 जनवरी, 25 फरवरी, 25 मार्च या फिर 25 अप्रैल, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ए, 25 जनवरी। आज का एक सौ पैंतीसवां प्रश्न, उन्नीस सौ उनसठ में सबसे पहले किन राज्यों में <clears throat> माफ करें, किन राज्यों में पंचायती राज सिस्टम लागू हुआ? राजस्थान, तमिलनाडु, राजस्थान, कर्नाटक, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, राज पश्चिम बंगाल, केरल, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है सी, राजस्थान, आंध्र प्रदेश। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न, भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य क्या हैं? इलेक्शन commission ऑफ इंडिया कौन सा वर्क करता है? ए, एक, संसद और विधानमंडलों का चुनाव कराता है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का चुनाव कराता है, राज्यों में राष्ट्रपति शासन के लिए सिफारिश करता है। चौथा, मतदाता सूची यानी वोटर लिस्ट तैयार करता है। इनमें से कौन? केवल एक और दो, केवल एक और चार, एक दो और तीन, एक दो तीन चार, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ई, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाना निर्वाचन आयोग का कार्य नहीं है। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार क्रय शक्ति समता आधारित यानी परचेजिंग पावर पैरिटी के आधार पर प्रति व्यक्ति आय यानी पर कैपिटा इनकम में विश्व में सब भारत का स्थान क्या है? Per capita income purchasing power parity के आधार पर 118, 126, 129 या 131 या फिर नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर है बी 126। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखना चाहिए। टॉप पर याद रखेंगे, टॉप पर कतर है, दूसरे पोजीशन पर मकाओ और तीसरे पोजीशन पर लग्जमबर्ग है। आज का एक सौ अड़तीसवां प्रश्न, नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष या कहें कि चेयरमैन कौन है? राजीव कुमार, अमिताभ कांत, राष्ट्रपति या फिर प्रधानमंत्री, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है प्रधानमंत्री। नीति आयोग के चेयरमैन प्रधानमंत्री होते हैं, जबकि इसके उपाध्यक्ष होते हैं जो राजीव कुमार हैं। आज यहाँ जान लें कि नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी। आज का एक सौ उनचालीसवां प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के राजदूत और अस्थायी प्रतिनिधि परमानेंट मेंबर कौन है? हर देश का एक परमानेंट मेंबर यूएनओ में होता है, ये कौन है भारत की तरफ से? राजेंद्र वोरा, शिशिर घोष, राजीव कुमार चंदर, विवेक कुमार सिंह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है राजीव कुमार चंदर। मार्च 2017 में इनकी नियुक्ति हुई, जो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, और ये सैयद अकबरुद्दीन का स्थान लेने वाले थे।
आप यहाँ पे जान लें कि अमेरिकी जो अस्थायी प्रतिनिधि यूएनओ में है उन वो भारतीय मूल की निकी हेली हैं। आज का 140वां प्रश्न, world government summit 2018 very important, कहाँ आयोजित हुआ? इस प्रश्न के आने की संभावना है। बर्लिन में, दुबई में, लंदन में, न्यूयॉर्क में या फिर इनमें से कोई नहीं। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट, तो इसका आंसर है बी, दुबई। दुनिया भर के जो सरकारों के नीति निर्धारक हैं उनका ये समिट होता है, हर साल होता है। इस बार दुबई में हुआ और इसमें भारत के प्रधानमंत्री ने भी अपनी भागीदारी दिखाई थी। आज का 141वां जो अब शुरू होगा मैथमेटिक्स का प्रश्न, 141वां प्रश्न आपको बताना है कि इनमें से कौन से। एक ठेकेदार ने 12 किलोमीटर सड़क 15 दिन में बनाने का ठेका लिया। उसने 100 मजदूर काम पर लगा दिए, परंतु 9 दिन में केवल 5 किलोमीटर की सड़क बन पाई। ठेकेदार को कितने मजदूर और बढ़ा देने चाहिए ताकि काम समय पर पूरा हो जाए? 110, 120, 125, 130 या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ए, 110। आज का 142वां प्रश्न, कुछ कृषि श्रमिकों की औसत वार्षिक आय जो रुपये में दी गई है एस है तथा अन्य श्रमिकों की औसत वार्षिक आय टी है। कृषि श्रमिकों की संख्या और अन्य श्रमिकों की संख्या का 11 गुना है। कृषि श्रमिकों की संख्या अन्य श्रमिकों की संख्या का 11 गुना है। तब सभी श्रमिकों की औसत आय, मासिक औसत आय यानी एवरेज मंथली इनकम क्या है? ए, बी, सी, डी या फिर इनमें से कोई नहीं। ये पॉज करके आप बनाएं अगर आप बनाना चाहते हैं, इसमें समय ले सकते हैं। ये बनने वाला प्रश्न है, बहुत टफ नहीं है, लेकिन जिनका मैथ कमज़ोर है उनके लिए समस्याएं हो सकती हैं। इसका आंसर है सी, ग्यारह S plus T by twelve. आज का एक सौ तैंतालीसवां प्रश्न, एक सर्वेक्षण में सर्वेक्षित लोगों में से 70% लोगों के पास कार थी, 75% लोगों के पास टेलीविज़न। यदि 55% के पास कार और टेलीविज़न दोनों थे तो सर्वेक्षित लोगों में से कितने प्रतिशत के पास कार या टेलीविज़न में से कोई भी नहीं था? 70% के पास कार, 75% के पास टेलीविज़न, जबकि पर 55% के पास दोनों था। तो कितने प्रतिशत लोगों के पास कार या टेलीविज़न में से कोई एक नहीं था? इसका आंसर है सी, 10%। आज का एक सौ चौवालीसवां प्रश्न, ए 3 वर्ष बड़ा है बी से मगर सी से 3 वर्ष छोटा है। बी और डी जुड़वा हैं तो सी कितने वर्ष बड़ा है डी से? सोचकर पॉज कर इसे आप बना सकते हैं। यह आसान प्रश्न है, बहुत टफ नहीं है। इसका आंसर है बी, 6 वर्ष। आज का एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न, यदि इंडस को 03865 की तरह तथा टेनिस को 2433 जीरो फाइव की तरह कोट किया गया हो तो स्टूडेंट को किस तरह से कोट किया जाएगा? इसको भी आप सोच कर बना सकते हैं। ये बहुत आसान प्रश्न है। इसका आंसर है ए, पाँच दो छः आठ चार तीन दो। आज का एक सौ छियालीसवां प्रश्न, समानांतर रेखाओं यानी parallel lines three x plus four y is equal to nine और nine x plus two twelve y plus twenty eight is equal to zero के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस, लंब की दूरी क्या होगी? दो समानांतर रेखाओं के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगा? तो इसका आंसर है डी, ग्यारह बाई तीन। आज का एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न, विभिन्न मदों में पारिवारिक मासिक खर्च यानी हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर यहाँ पे दिया हुआ है। फूड में, किराया में यानी मकान किराया में, कपड़े और ट्रांसपोर्टेशन में, एजुकेशन में और अन्य। तो आपको बताना है कि यदि कुल मासिक खर्च नौ हज़ार हो तो ट्रांसपोर्टेशन यानी परिवहन पर खर्च क्या है? इसका आंसर है नौ सौ रुपया। एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न, तीन नल हैं ए बी सी, एक टंकी को छः घंटे में भर देती हैं। दो घंटे तक तीनों नलों को एक साथ खोलने के बाद सी को बंद कर दिया जाता है तथा ए और बी उस टंकी को आठ घंटे में भर देता है। अकेला सी नली को यानी टंकी को अगर सी नली को खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटों में अकेला सी भर देगा? चौदह, दस, नाइन, एट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ई। इसका आंसर हो जाएगा ई, नन ऑफ these, चूंकि इसका आंसर बारह आएगा, ट्वेल्व आएगा। एक सौ उनचास, वन फोर नाइन श्रेणी सीरीज दिया हुआ है P O Q S R T V U W, तो बताना कि अगला सीरीज इसमें से कौन सा होगा। तो इसका आंसर है C, X Y X Z, Y X Z. एक सौ पचासवां और अंतिम प्रश्न, एक राउंड टेबल पर चारों ओर कुछ लोग बैठे हुए हैं, छह कुर्सियां लगी हैं, A B C D E तथा एफ अनअरेंज्ड, एक किसी क्रम में नहीं बल्कि बिना क्रम के बैठे हुए हैं। यहाँ पर ए जो है वो डी और एफ के बीच में है, सी डी के विपरीत है, जबकि डी ई की ई बगल की डी और ई बगल की कुर्सियों पर नहीं है। ध्यान दें, डी और ई बगल की कुर्सियों पर नहीं है, तो निम्नलिखित में से कौन सही है? तो इसका आंसर है डी, बी और ई दोनों पड़ोसी हैं। तो आज के इस एपिसोड को यहीं पर रोकेंगे, क्योंकि आपका ये सेट पूरा हो चुका है। आप अगर शुरू से बना रहे हैं तो इन 150 प्रश्नों पे काफ़ी अरेंज वे में bpsc के पैटर्न पर इस सेट को बनाया गया था। कुछ प्रश्न आसान इसलिए लगे कि ये भी bpsc का पैटर्न है, तो आप इसे आसान न समझें, ये पैटर्न है। कुछ प्रश्न हार्ड भी थे, हालांकि इन 150 प्रश्नों में 10 मैथ के भी प्रश्न थे। तो आपको टोटल आप काउंट करना चाहिए कि 150 में आपने दरअसल कुल कितने प्रश्नों को सही सही हल किया।
यहीं पर रोकेंगे इस एपिसोड को, आपसे इजाज़त लेंगे। अपना ध्यान रखें और अब इस गिने चुने दिन में अपने को कॉन्सोलिडेट करें, अपने आत्मविश्वास को बांध कर रखें। बड़ा exam आपके सामने है और बड़ी उपलब्धियां आपको हासिल करनी है। Take care.